सो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके YouTube channel JR tutorials में। जैसा कि आपको पता है कि हमने ऑलरेडी सेकंड लेसन स्टार्ट कर दिया था हमारी 12th Biology का, ठीक है। और आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं लेक्चर नंबर 14, ठीक है, जिसका मतलब ऑलरेडी 13 लेक्चर, कितने ऑलरेडी 13 लेक्चर्स हमारे चैनल पे अपलोड हो चुके हैं। तो अगर किसी ने भी उन सारे लेक्चर्स में से कोई लेक्चर नहीं अटेंड किया है, कोई लेक्चर मिस कर दिया है, तो जाके उन लेक्चर्स को भी देख लेना, सही बात है, ठीक है। अगर आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो, अगर आप थ्रू आउट द सेशंस मेरे पिछले तेरह लेक्चर्स और हमारा लेसन नंबर वन भी कंप्लीट ऑलरेडी, ठीक है, uh, जिसको नहीं पता उनको बता दूं कि हमारा लेसन नंबर वन भी कंप्लीट ऑलरेडी और लेसन नंबर टू भी टू भी ऑलरेडी कंप्लीट होने वाला है, ठीक है। आगे वाले आने वाले एक से दो लेक्चर्स और में ये पूरा का पूरा लेसन खत्म हो जाने वाला है, ठीक है, कंप्लीट हो जाएगा। तो अगर आपको पूरे सेशन में, ठीक है, पूरे सेशन में कहीं भी कुछ भी डाउट होता है तो आप कमेंट तो कर ही सकते हैं, साथ ही साथ ये मेरी Instagram आईडी है जहां पे आप मेरे साथ डायरेक्ट कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, बता सकते हैं कि सर मुझे सारी चीजें समझ में नहीं आ रही है, आप वापस बता दो, तो मैं आपको वहां पे भी समझाने का ट्राई कर सकता हूं, ठीक है। आपके कोई डाउट्स है, ठीक है, बायोलॉजी रिलेटेड आपके कोई भी डाउट्स है तो आप वो मुझे डायरेक्ट वहां पे मैसेज करके बता सकते हो। और अगर आपको मेरे वीडियोस देखकर कोई फायदा होता है, ठीक है, अगर आपके मार्क्स अच्छे आते हैं, आपके स्कूल में आपका बायोलॉजी का ये बढ़ गया, नॉलेज बढ़ गया है, ठीक है, तो वो भी मुझे आप वहां पे मैसेज करके बता सकते हो। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। क्या देखा था हम लोग ने लास्ट लेक्चर में? लास्ट लेक्चर याद करो, अगर नहीं देखा तो देख लो क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है। उसी चीज को हम लोग आगे चल के कंटिन्यू करने वाले हैं। तो हम लोग ने इंप्लांटेशन शुरू कर दिया था, ठीक है। इंप्लांटेशन का मतलब क्या होता है कि जो भी एम्ब्रियो फॉर्म हुआ है, ठीक है, जो भी क्या फॉर्म हुआ है, एम्ब्रियो फॉर्म हुआ है, अब वो जाके एम्बेड हो जाएगा एंडोमेट्रियम की वॉल के अंदर, ठीक है। वो एम्ब्रियो अब एंडोमेट्रियम वॉल के अंदर क्या हो जाने वाला है, एम्बेड हो जाने वाला है। उसी प्रोसेस को क्या हम लोग क्या कहते हैं, इंप्लांटेशन, ठीक है। तो हम लोग ने लास्ट लेक्चर में ऑलरेडी इंप्लांटेशन कर रखी है। अभी हम लोग एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के बारे में पढ़ेंगे कि वो एम्ब्रियो आगे चल के डेवलप कैसे होगा और उस एम्ब्रियो से आगे चल के एक बेबी कैसे फॉर्म होने वाला है, तो वो हम लोग आगे चल के पढ़ेंगे, ठीक है। आज हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। ये स्ट्रक्चर मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था ना बना के, ठीक है, आएंगे हम लोग इस स्ट्रक्चर पे भी आएंगे। तो अभी हमारा इंप्लांटेशन चल रहा था, कितनी चीजें हम लोग ने बनाई थी लास्ट लेक्चर में, बताओ जरा, बताओ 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 बताओ, आपको याद होगा। देखो थोड़ा सा रिकैप हो जाए। एक सेल का स्ट्रक्चर था जो साइड साइड में लगे हुए थे, सही है, ठीक है। एक सेल्स थे जिनकी एक लेयर फॉर्म हुआ था, इस लेयर को मैंने क्या कहा था, याद करो, ट्रोफोब्लास्ट। क्या कहा था मैंने इसे, ट्रोफोब्लास्ट, ठीक है। इस ट्रोफोब्लास्ट के अंदर, ठीक है, ये जो ट्रोफोब्लास्ट जिन सेल्स से बने हैं उन सेल्स का नाम था ब्लास्टोमियर, ठीक है। इस सेल्स को मैं इंडिविजुअली क्या बोलूंगा, ब्लास्टोमियर, ठीक है। अब इस ट्रोफोब्लास्ट के अंदर यहां पे एक नॉब फॉर्म हो जाती है छोटी सी, बताया था मैंने लास्ट लेक्चर में, यहाँ पे एक छोटी सी क्या फॉर्म हो जाती है, नॉब फॉर्म हो जाती है ऐसे, ठीक है। इसका नाम मैंने क्या रखा था, इसको मैंने कहा था एम्ब्रियोब्लास्ट, ठीक है। इसे मैंने क्या कहा था, एम्ब्रियोब्लास्ट या फिर इनर इनर सेल मास, ठीक है, ये भी मैंने कहा था, तो ये भी मैं लिख देता हूं यहाँ पे, एम्ब्रियो ब्लास्ट, ठीक है, या फिर इसे ही इनर सेल मास भी कहा जाता है। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। इसके अंदर ये कैविटी बन गई थी, दिख रहा है, ये जो खाली स्पेस है ये कैविटी बन गई थी। इस कैविटी को मैंने क्या कहा था, बताओ बताओ, ब्लास्टोसील कहा था, ठीक है। और इस कैविटी के अंदर क्या भर गया था, हाँ क्या भर गया था इसके अंदर, इसके अंदर ग्लाइकोजन भर गया था, ठीक है। आपको ये चीजें पता होनी चाहिए, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है सारी चीजें क्या बोल रहा हूं मैं, अगर आपको ये सारी एलियन भाषा लग रही है तो प्लीज जाके पिछला वाला वीडियो देख लेना, ठीक है। और पिछला वाला ही नहीं, उसके पहले की भी वीडियोस आप आके देख लेना। और अगर आपने सारी चीजें देखी है तो वेल एंड गुड है, आपको सारी की सारी चीजें आज समझ में आएंगी, ठीक है। तो इसके आगे की डेवलपमेंट हम लोग को पढ़नी है कि आगे इस एम्ब्रियो में कौन कौन सी चीजें होने वाली है, कौन कौन सी चीजें फॉर्म होने वाली है, ठीक है, वो हम लोग आज यहाँ पे पढ़ना है, ठीक है। इतनी बातें समझ में आ रही है। इस पूरे स्ट्रक्चर को मैंने क्या कहा था, इस पूरे स्ट्रक्चर को मैंने कहा था ब्लास्टोसिस्ट, ठीक है। इस पूरे स्ट्रक्चर को क्या कहा था, ब्लास्टोसिस्ट। तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। इस पूरे स्ट्रक्चर का नाम है ब्लास्टोसिस्ट, ठीक है। इसके अंदर जो एक एक सेल है, ठीक है, इसके अंदर जो एक एक सेल है उसका नाम है ब्लास्टोमियर, ओके। इसके अंदर ये जो खाली स्पेस है, ठीक है, इसे क्या कहते हैं, ब्लास्टोसील, ठीक है। और इसके अंदर भरी क्या क्या हुई है, क्या क्या चीजें भरा हुआ है इसके अंदर, इसके अंदर भरा हुआ था, बताया था ना मैंने, ग्लाइकोजन भरा हुआ था, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे दिखाया था मैंने, ये यहाँ से ग्लाइकोजन सिक्रीट होता था, यहाँ पे छोटे छोटे होल्स बन जाते थे और ग्लाइकोजन सिक्रीट हो जाता था। यहाँ पे मैंने क्या दिखाया हुआ है, यहाँ पे मैंने दिखाया हुआ है कि ये वाला जो स्ट्रक्चर है वो एंडोमेट्रियम के अंदर जाके इंप्लांट हो चुका है, ठीक है। एंडोमेट्रियम के अंदर जाके क्या हो चुका है, इंप्लांट हो चुका है। इसी चीज को इंप्लांटेशन कहते थे, ये मैंने बताया हुआ है लास्ट वीडियो के अंदर। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। इसी चीज को इंप्लांटेशन कहते थे। इतनी बातें समझ में आ रही है। अब हम लोग को पढ़ना है कि इसके आगे कौन कौन सी चीजें डेवलप होंगी, ठीक है। इसके आगे कौन कौन से स्टेज बनेगा, कौन कौन सी चीजें डेवलप होने वाली हैं, ठीक है। आ जाओ पढ़ते हैं इसके आगे कौन कौन सी चीजें फॉर्म होने वाली है, ठीक है। समझो, ये सुनो, हाँ, ये जो ट्रोपोब्लास्ट की लेयर है, ठीक है, ये जो ट्रोपोब्लास्ट की लेयर है ये दो लेयर में डिवाइड हो जाएगी, ठीक है। ये कितने लेयर में डिवाइड हो जाएगी, दो लेयर में डिवाइड हो जाएगी। कौन कौन सी लेयर है, पहले मैं बना बना के दिखाता हूं आप लोग को, ठीक है। एक सेलुलर लेयर है जो कि सेल से बनी हुई लेयर है, ठीक है। एक कौन सी लेयर है, सेलुलर लेयर है जो किससे बनी हुई है, सेल से बनी हुई है। और एक ऐसी लेयर है जो सिंगल सेल की है, ठीक है, जो किसी कैसी है, सिंगल सेल की है। यहां पे ध्यान दो, ठीक है, इसके अंदर ये सिंगल सेल है और इस सिंगल सेल के अंदर बहुत सारे न्यूक्लियस पड़े हुए हैं। इस कंडीशन को क्या कहते हैं, एक ही सेल के अंदर, ठीक है, एक ही सेल के साइटोप्लाज्म के अंदर बहुत सारे न्यूक्लियस पड़े हो, इस कंडीशन को क्या कहते हैं, इस कंडीशन को कहते हैं सिंसीशियम। देखो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है आपके लिए ताकि आप इसको नोट कर सको, ठीक है। तो अगर आप अपनी बुक में लिख रहे हो, नोट्स बना रहे हो, तो इन सारी चीजों को क्या कर लेना, नोट डाउन कर लेना। सिंसीशियम का मतलब क्या होता है, सिंसीशियम का मतलब होता है a mass of a cytoplasm, ठीक है, साइटोप्लाज्म का ऐसा मास जहां पे बहुत सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट हो, क्या प्रेजेंट हो, बहुत सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट हो। तो ये एक मास है साइटोप्लाज्म का, ठीक है, एक ही मास है और इसके अंदर बहुत सारे क्या प्रेजेंट है, न्यूक्लियस प्रेजेंट है। अब ये फॉर्म कैसे होता है, तो अगर आपने माइटोसिस पढ़ी होगी तो माइटोसिस के अंदर दो चीजें होती है ना, कार्योकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस। तो आप कार्योकाइनेसिस करते जाओ, ठीक है, कार्योकाइनेसिस करते जाओ, लेकिन साइटोकाइनेसिस मत करो, ठीक है। तो एक ही सेल के अंदर क्या हो रहा है, न्यूक्लियस बढ़ते आ रहे हैं, बढ़ते आ रहे हैं, बढ़ते आ रहे हैं, लेकिन साइटोप्लाज्म का डिवीजन नहीं हो रहा है। इसका मतलब उनको खुद का साइटोप्लाज्म नहीं मिल रहा है और वो सिंगल सेल ही रहेंगे। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। तो ये है पूरा साइटोप्लाज्म और इसके अंदर क्या है, मल्टी न्यूक्लियर कंडीशन है। ये किससे फॉर्म हुआ है, ट्रोपोब्लास्ट से फॉर्म हुआ है। तो ट्रोपोब्लास्ट कितनी लेयर की हो गई अब, दो लेयर की हो गई, ठीक है। ये वाला जो सिंसीशियम वाला पार्ट है इसे हम लोग कहेंगे सिंसीशियो ट्रोपोब्लास्ट, ठीक है, सिंपल सा नाम है, सिंसीशियो ट्रोफोब्लास्ट। इतनी बातें समझ में, ठीक है। ये वाला जो लेयर है इसे मैंने क्या कहा, सिंसीशियो ट्रोफोब्लास्ट। और इसके अंदर, ठीक है, सिंसीशियो ट्रोफोब्लास्ट के अंदर एक सेल की लेयर प्रेजेंट होती है, ठीक है, क्या होती है, एक सेल की लेयर प्रेजेंट होती है। इन सेल को मैं क्या कहूंगा, इसके हम लोग कहते हैं, अब सेल है तो हम लोग कह सकते हैं साइटो, ठीक है, तो it is a cytotrophoblast. ये सब कुछ दिया हुआ है आपकी बुक में तो आपको पढ़ना है, ठीक है, सब कुछ आपको पता होना चाहिए। सिंसीशियो ट्रोफोब्लास्ट क्या होता है, साइटोट्रोफोब्लास्ट क्या होता है, इतनी बातें समझ में आ गई, ठीक है। जो ट्रोपोब्लास्ट की लेयर थी, ठीक है, ट्रोपोब्लास्ट की लेयर थी, अब वो दो पार्ट में डिवाइड हो गई है। एक जो पार्ट था, वापस बता रहा हूं मैं, एक जो पार्ट था बाहर वाला पार्ट था उसे मैंने क्या बोला, सिंसीशियो ट्रोपोब्लास्ट। क्यों? क्योंकि इसके अंदर सिंसीशियम फॉर्म हो गया है, एक ही बड़ा वाला सेल है, एक ही मास ऑफ सेल है, ठीक है, एक ही मास ऑफ साइटोप्लाज्म है और उस साइटोप्लाज्म में बड़े सारे न्यूक्लियस तैर रहे हैं, ठीक है। इसके अंदर सेल्स प्रेजेंट है, ठीक है, सेलुलर लेयर प्रेजेंट है। इस सेलुलर लेयर को मैंने क्या बोला, साइटोट्रोफोब्लास्ट, ठीक है, इस सेलुलर लेयर को मैंने क्या बोला, साइटोट्रोफोब्लास्ट। अब इसके अंदर एक और चीज प्रेजेंट होती थी, याद करो, इसके अंदर प्रेजेंट होता था एम्ब्रियोब्लास्ट, सही है, ठीक है। अब ये एम्ब्रियोब्लास्ट भी दो लेयर में डिवाइड हो जाती है, एम्ब्रियोब्लास्ट भी दो लेयर में डिवाइड हो जाती है। कौन कौन सी लेयर में, इसके अंदर एक लेयर यहां पे फॉर्म होती है, ठीक है, एक लेयर यहां पे फॉर्म होती है। तुम लोग इमेजिन कर सकते हो कि दो रोटी, ठीक है, दो रोटी को एक साथ रखा है ऐसे एक के ऊपर एक, ठीक है, तो एक वाला ये वाला रोटी, ठीक है, और इसके पीछे एक दूसरी चीज रखी हुई है, दूसरा एक लेयर रखा हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे ऐसा। तो जो एम्ब्रियोब्लास्ट था, ठीक है, एम्ब्रियोब्लास्ट था वो दो पार्ट में क्या हो गया, डिवाइड हो गया। इतनी बात समझ में आ रही है? एम्ब्रियोब्लास्ट कितने पार्ट में डिवाइड हो गया, दो पार्ट में डिवाइड हो गया। कौन कौन सा पार्ट, ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, जो पीछे वाला जो पार्ट है ये, इसको हम लोग कहते हैं हाइपोब्लास्ट। क्या कहते हैं इसको, हाइपोब्लास्ट, ठीक है। और ये वाला जो पार्ट है इसे हम लोग कहते हैं, ये वाला हाइपोब्लास्ट समझा, ठीक है, ये वाला समझा ना तुम लोग का हाइपोब्लास्ट होता है, इतनी बातें समझ में आ रही है, ठीक है। और ये वाला जो पार्ट है, अब देखो दो पार्ट फॉर्म हुआ है, कितने पार्ट फॉर्म हुए हैं, दो पार्ट फॉर्म हुआ है, ठीक है। अब इतनी बात आपको समझ में आ रही होगी, ठीक है। ये वाला हाइपोट्रोफोब्लास्ट और ये है साइटोट्रोफोब्लास्ट।
ओके, स्पेलिंग चेक कर लेना एक बार, ठीक है, मेरे साथ स्पेलिंग गलत हो गई है, साइटोट्रोपोब्लास्ट होता है। तो ये वाला साइटोट्रोपोब्लास्ट जो कि आगे वाला बना है, ठीक है, और ये इसके पीछे वाला क्या है, हाइपोट्रोपोब्लास्ट। इतनी बातें समझ में आ रही है, ठीक है, इतनी बातें समझ में आ रही है आप लोग को। हम्म, आगे चलते हैं, अब इसके आगे चलते हैं। अब क्या होगा, अब देखो ये वाला जो लेयर है इसके अंदर से एक स्वॉलो रीजन निकलता है, ठीक है, ये वाला जो लेयर है इसके अंदर से क्या निकलता है, एक स्वॉलो सा रीजन निकलता है। जैसे अगर आपने देखा होगा ना कि जो रोटी होती है, रोटी वो फूल जाती है, एक बार देखा आपने कभी, रोटी क्या हो जाती है, ऐसे फूल जाती है। तो मेन वाला जो पोर्शन है, मेन वाला जो लेयर है रोटी का, वो तो नीचे रहता है, ठीक है, मोटा वाला जो लेयर है वो क्या रहता है, नीचे रहता है, लेकिन इसके ऊपर एक बड़ा सा और लेयर फॉर्म हो जाता है जो पतला सा लेयर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे वो भी फॉर्म होने वाला है यहाँ पे, इतनी बातें समझ में आ रही है, ठीक है, हम्म, इतनी बातें समझ में आ रही है। अब इसके आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है, इसके आगे हम लोग चीजों को पढ़ने वाले हैं। अब क्या होगा इसके अंदर, आगे आगे तो चीजें सेम होंगी, यहां यहां पे चीजें क्या है ये, it is a cytotrophoblast, it is a cytotrophoblast. अब इसको मत देखो, ये मैंने यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है वो आपको समझ में आएगा अभी क्या है। तो ये है साइटोट्रोपोब्लास्ट और इसके ऊपर क्या प्रेजेंट है, सिंसिशियोट्रोपोब्लास्ट, ठीक है, ओके, इतनी बातें समझ में। अब देखो इस ये मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन है, इसके अंदर बड़े सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट है और इसके अंदर दो चीजें फॉर्म हो गई थी यहाँ पे, एक था हाइपोब्लास्ट और एक था साइटोब्लास्ट यहाँ पे, ठीक है, इतनी बातें समझ में आई। अब देखो ये वाला जो रीजन है, ये वाला, ठीक है, इसका क्या होगा, स्वॉलो होने लगेगा, फूलने लगेगा और यहाँ पे एक सेलुलर लेयर फॉर्म हो जाएगी ऐसे में, ठीक है, ऐसे क्या हो जाएगी, एक सेलुलर लेयर यहाँ पे फॉर्म हो जाएगी। इस सेलुलर लेयर को, ठीक है, इस लेयर को, ये भी वही सेल है, ठीक है, इन्हें भी ब्लास्टोमियर ही कहेंगे, लेकिन इस लेयर को अब एक नया नाम दे दिया जाएगा। इस लेयर को अब कहा जाएगा एमनियन। क्या कहा जाएगा इसे अब, एमनियन, ठीक है। और इसके अंदर ये जो खाली फ्लूइड, ये जो खाली स्पेस बचा है ना, इसके अंदर एक फ्लूइड भर जाता है जिसे एमनियोटिक फ्लूइड कहते हैं। जिसे क्या कहते हैं, एमनियोटिक फ्लूइड। तो इतनी बातें समझ में आ रही है। इसके अंदर क्या भर जाएगा, एमनियोटिक फ्लूइड। समझ में आई बात, ठीक है, इतने सब इतना क्लियर है, ठीक है। क्या था ये वाला जो सेल था ये क्या हो जाएगा, फूल जाता था हल्का सा, ठीक है, क्या हो जाता था, स्वॉलो हो जाता था, और आगे चल के क्या बनाता था, एमनियन बनाता था, ओके। ये क्या बनाएगा, ये वाला जो लेयर है इसे हम लोग क्या कहेंगे, एमनियन, और इसके अंदर जो खाली स्पेस है इसे हम, इसे किससे भर जाता है, एमनियोटिक फ्लूइड से भर जाता है, ठीक है। वैसे ये जो हाइपोब्लास्ट है, अब ये हाइपोब्लास्ट के साथ भी सेम चीजें होती है, ध्यान दो, इस हाइपोब्लास्ट के साथ भी क्या होंगी, सेम चीजें होंगी। ये भी यहां से क्या हो जाएगा, ऐसा स्वॉलो हो जाएगा, भर जाएगा, ठीक है, ऐसे क्या हो जाएगा, भर जाएगा। यहां पे इसकी जो कैविटी है इसे हम लोग कहेंगे योक सैक, इसे हम लोग क्या कहेंगे, योक सैक। इतनी बातें समझ में आई? तो अब पता चला एमनियन कहां बनता है, योक सैक कहां बनता है, ठीक है, हाइपोब्लास्ट क्या होता है, एपीब्लास्ट क्या होता है, इतनी बातें समझ में आ गई, ठीक है। हाइपोट्रोपोब्लास्ट और एपीट्रोपोब्लास्ट आपको समझ में आ गया होगा, ओके, ठीक है, आगे चले, ठीक है। अब देखो ये वाला जो लेयर है, ये वाला जो लेयर है, ठीक है, ये वाला कौन सा, योक सैक वाला। योक सैक किससे बना है, हाइपोब्लास्ट से बना है। तो यही हाइपोब्लास्ट के कुछ सेल्स होते हैं, ठीक है, हाइपोब्लास्ट के क्या होते हैं, कुछ सेल्स होते हैं जो क्या करेंगे, इसके अंदर की जितनी भी कवरिंग है ना सबको क्या करेंगे, कवर कर लेंगे। कैसे दिखेगा ये देखो बताता हूं मैं आपको, येलो कलर में बनाते हैं ये वाला, ऐसे कुछ एक कवर बन जाता है इसके ऊपर, थोड़ा सा बड़ा बनाते हैं। यहाँ पे जितनी भी कवरिंग्स हैं इसके ऊपर एक छोटी सी और कवरिंग बन जाती है जो कि किससे बनी हुई है, हाइपोब्लास्ट से बनी हुई है। किससे बनी हुई है, हाइपोब्लास्ट से बनी हुई है, ठीक है। इसे हम लोग कहते हैं एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक कवरिंग या फिर एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन। ये दिख रहा है ये वाला स्ट्रक्चर, ठीक है, ये वाला स्ट्रक्चर जो क्या कर रहा है, जितने भी एपिब्लास्ट था और हाइपोब्लास्ट था दोनों क्या कर लिया, कवर कर लिया। इस चीज को हम लोग ने क्या कहा, इस चीज को हम लोग ने कहा एम्ब्रियोनिक या फिर एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन। इतनी बातें समझ में आई तो लिख दूं, लिख दूं इसका भी नाम, देखो क्या है इसका नाम, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन। इतनी बातें क्लियर है, इतनी बातें समझ में आ रही है, ओके। कहा क्या क्या बना देखो, बाहर सिंसिशियम, ठीक है, बाहर सिंसिशियम, इसके अंदर क्या है, साइटोट्रोपोब्लास्ट, इसके अंदर क्या है, ये सिंसिशियोट्रोपोब्लास्ट, ये है आ, क्या क्या नाम है इसका, साइटोट्रोपोब्लास्ट। और साइटोट्रोपोब्लास्ट के अंदर क्या प्रेजेंट है, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन। ये देखो साइड साइड में सबको कवर कर ले रहा है, ठीक है। इन तीनों कवरिंग को, कौन सा, ये है सिंसिशियोट्रोपोब्लास्ट, इसकी कवरिंग को, ठीक है, सिंसिशियोट्रोपोब्लास्ट की कवरिंग को, ये वाला साइटोट्रोपोब्लास्ट की कवरिंग को, और ये वाला एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन की कवरिंग को, इन तीनों को मिलाकर, ठीक है, इन तीनों को मिलाकर हम लोग क्या कहते हैं, को कोरियोन। इन तीनों को हम लोग मिला के क्या कहते हैं, कोरियोन। तो आपके बुक में भी लिखा हुआ है कोरियोन, तो आपको पता होना चाहिए कि कोरियोन फॉर्म कैसे होता है, बनता कैसे है। इतनी बातें समझ में आ रही है, ठीक है, आगे बढ़े, समझ में आए ना। सो I assume कि आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। अगर आपको नहीं समझ में आया तो थोड़ा रिवाइंड कर लेना और वापस से देख लेना, ठीक है। तो ये वाला है बना कोरियोन, ठीक है, इतना समझ में आया। अब ये कोरियोन आगे चल के एक ऐसा फोल्डेड सा रीजन बना लेता है। ये जो कोरियोन है ये आगे चले क्या कर लेता है, एक फोल्डेड सा रीजन बना लेता है, जिसे हम लोग कहते हैं कोरियोनिक विलाय। क्या कहते हैं जिसे हम लोग, कोरियोनिक विलाय। और ये सारी चीजें हो कब रही है, ठीक है, ये सारी चीजें हो कब रही है, सेकेंड वीक के स्टार्टिंग में। सेकेंड वीक कब स्टार्ट हुआ था, यहां देखो एक वीक पूरा कंप्लीट हो गया था। एक वीक जब कंप्लीट हुआ था तो इतना स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ था, ठीक है। एक वीक जब कंप्लीट हुआ था तो इतना कुछ स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ था और ये जाके इंप्लांट हो गया था, इंप्लांटेशन हो गई थी। सेकंड वीक के स्टार्टिंग में, ठीक है, सेकंड वीक के स्टार्टिंग में मतलब एट्थ डे पे, कौन से डे पे, एट्थ डे पे क्या होता है, इतने सारे डेवलपमेंट्स होने लगते हैं। मतलब एमनियन फॉर्म हो जाता है, ठीक है, योक सैक फॉर्म हो जाता है, सिंसिशियो ट्रोफोब्लास्ट फॉर्म हो जाता है, साइटोट्रोफोब्लास्ट फॉर्म हो जाता है, ये सारी चीजें फॉर्म होने लगती है। और सबसे बड़ा क्या फॉर्म हो जाता है, कोरियन फॉर्म हो जाता है। और आगे चल के, ठीक है, आगे चल के यही कोरियन प्लेसेंटा फॉर्म करेगा। क्या फॉर्म करेगा आगे चल के, यही कोरियन प्लेसेंटा फॉर्म करेगा। इतनी बातें समझ में आ रही है। कोरियन आगे चल के क्या बनाएगा, प्लेसेंटा बनाएगा। कोरियन किससे किससे मिलके बना हुआ है, तो ये भी अपने बुक में लिख लेना आप। सिंसिशियो ट्रोफोब्लास्ट से मिला हुआ है, साइटो साइटोट्रोफोब्लास्ट से मिला हुआ है और एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन, ठीक है। ये तीनों को, ये तीनों स्ट्रक्चर मिला के क्या बनता है, कोरियन बनता है। इतनी बातें क्लियर हो, ठीक है। आगे चले, सच में आगे चले ना, ओके, ठीक है। अब देखो, अब हमारा अब हमें बनाना है एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, ठीक है, एक फिंगर लाइक स्ट्रक्चर जिसे कोरियोनिक विलाई कहते हैं। तो कोरियोनिक विलाई होता क्या है, जनरली देख लो, ये जो पुराना वाला स्ट्रक्चर था ना, ये जो पुराना वाला स्ट्रक्चर था, यही एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन बना लेगा। तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे कुछ सिंसिशियो ट्रोफोब्लास्ट आएंगे ऐसे ऐसे करके, ये सिंसिशियो ट्रोफोब्लास्ट है। इतनी बातें समझ में आ रही है, ऐसे बना देता हूं मैं, ठीक है। ये सिंसिशियो ट्रोफोब्लास्ट है, ठीक है। इसके ऊपर, सॉरी, ये साइटोट्रोफोब्लास्ट है, I am sorry, I am sorry, my my bad, ये साइटोट्रोफोब्लास्ट है। इसके ऊपर आया था सिंसिशियो ट्रोफोब्लास्ट, यहाँ पे ऐसे कौन आया है, साइटोट्रोफोब्लास्ट, ठीक है। अब इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, अब देखो इसके अंदर क्या प्रेजेंट होगा। यहाँ पे एक है एपीब्लास्ट, एपीब्लास्ट से क्या फॉर्म हुआ है, यहाँ पे बड़ा सा एमनियन फॉर्म हुआ है, ये एमनियन है, ठीक है। एमनियन के अंदर एमनियोटिक फ्लूइड भरा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे हाइपोब्लास्ट फॉर्म हुआ है, हाइपोब्लास्ट, ठीक है। और हाइपोब्लास्ट के अंदर क्या फॉर्म हुआ है, यहाँ पे योक सैक फॉर्म हुआ है। तो इतनी बात आपको समझ में आ रही है, ये है योक सैक, ये है एमनियन, ठीक है, ये है योक सैक और ये है एमनियन। यहाँ पे क्या फॉर्म हुआ है, ये है आपका साइटोट्रोफोब्लास्ट और ये है सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट, ठीक है। और इस सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट के अंदर, ठीक है, इस सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट के अंदर क्या फॉर्म था, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन बनाई थी ना अभी मैंने, क्या बनाई थी, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन बनाई थी। कैसे दिखती थी, यहाँ पे दिख रहा है, ये थोड़ा सा और बढ़ा देता हूँ, यहाँ पे तो कवर कर लेती है, जितनी मेम्ब्रेन है क्या कर लेती है, इसको कवर कर लेती है, सारे सेल्स को इंटरनली कवर कर लेती है, ठीक है। इसे मैंने क्या कहा, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन। तो इन तीन चीजों को मिला के, कौन कौन सी तीन चीजें, सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट, साइटोट्रोफोब्लास्ट और कौन कौन सी चीजें बताओ, सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट, साइटोट्रोफोब्लास्ट और एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन। इन तीन चीजों को मैंने मिला के क्या वाला क्या बनाया था, कोरियोन बनाया था। क्या बनाया था, कोरियोन बनाया था। अब ये जो कोरियोन है ये आगे चल के ऐसा फिंगर लाइक स्ट्रक्चर बना लेती है, दिख रहा है ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, ठीक है। इस पूरे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन को ही हम लोग क्या कहते हैं, कोरियोनिक विलाय। इस पूरे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन को हम लोग क्या कहते हैं, कोरियोनिक विलाय। और ये कोरियोनिक विलाय बनता कब है, नाइन्थ डे पे बनता है फर्टिलाइजेशन के, ठीक है। एट्थ डे पे वो सारी चीजें बन गई थी, कौन कौन सी चीजें बनी थी यहाँ पे, ये वाला स्ट्रक्चर फॉर्म हो गया था एट्थ डे पे, ठीक है। और नाइन्थ डे पे क्या फॉर्म हो जाता है, कोरियोनिक विलाय फॉर्म हो जाता है। इतनी बातें समझ में आ रही है, इतनी बातें समझ में आ रही है, ठीक है। आगे चल के यही वाला जो स्ट्रक्चर है कोरियोनिक विलाई ही आगे चल के क्या फॉर्म हो जाएगा, प्लेसेंटा बना लेगा। अब प्लेसेंटा क्या होता है आपको पता होना चाहिए। प्लेसेंटा देखो, प्लेसेंटा बनाने के लिए कुछ पोर्शन, ठीक है, कुछ पोर्शन एक फीटस या एक एम्ब्रियो कंट्रीब्यूट करता है और कुछ पोर्शन क्या करती है, एक मदर कंट्रीब्यूट करती है। तो मदर का यहाँ पे देखो, फीटस का तो ये सारा कोरियोन कंट्रीब्यूट हो जाता है, कोरियोन दे देता है वो अपनी तरफ से। मदर का क्या आता है, मदर के अंदर जो ये सारी चीजें एंडोमेट्रियम में हो रही है, तो एंडोमेट्रियम में क्या प्रेजेंट है, कुछ सेल्स ये प्रेजेंट है, अपना ब्लड वेसल्स प्रेजेंट है। तो यहां से साइड साइड से कुछ ब्लड वेसल्स आ जाती है, तो मैं रेड में बनाता हूं ताकि आपको और क्लियरली समझेगा। यहां साइड साइड में क्या आ जाती है, कुछ ब्लड वेसल्स आ जाती है ऐसे, और इन ब्लड वेसल्स के थ्रू ही, ठीक है, इन ब्लड वेसल्स के थ्रू ही आगे चल के क्या होगा, ये इनको ऑक्सीजन देगी। इस बेबी को क्या प्रोवाइड करेगा, ऑक्सीजन प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है, और इसका कार्बन डाइऑक्साइड ले लिया जाएगा क्योंकि बेबी अंदर प्रेजेंट है बेबी मम्मी के, ठीक है। अब वो अंदर से तो सांस नहीं ले सकता बच्चों, नहीं ले सकता ना, बिल्कुल नहीं ले सकता, तो उसको ऑक्सीजन देने की भी जिम्मेदारी किसकी है, मम्मी की ही जिम्मेदारी है, ठीक है। वो मदर भी क्या करेगी, उसको ऑक्सीजन देगी और उसका जो वेस्ट प्रोडक्ट है यानी कार्बन डाइऑक्साइड वो भी क्या करेगी, अपने ही ब्लड में मिक्स कर लेगी। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। फिर साथ साथ इसको न्यूट्रिशन देने का काम, एक तो प्लेसेंटा न्यूट्रिशन दे ही रहा है, ठीक है, लेकिन और भी जो न्यूट्रिशन देने का काम होते हैं वो भी किसके थ्रू आते हैं, इस ब्लड वेसल्स के थ्रू आते हैं। लेकिन कभी भी ये बात याद रखना कि कभी भी जो बेबी का ब्लड है, ठीक है, बेबी का ब्लड और मदर का ब्लड कभी भी मिक्स नहीं होता, ठीक है, बेबी का ब्लड मदर का ब्लड कभी भी मिक्स नहीं होता। ये सब कुछ होता है ट्रांसफ्यूजन के थ्रू, ठीक है, ये यहां से ट्रांसफर होगा, ये यहां से ट्रांसफर होगा, लेकिन दोनों ब्लड कभी भी आपस में मिक्स नहीं होगा। इसी स्ट्रक्चर को, ठीक है, कोरियोनिक विलाई और साथ ही साथ अगर ब्लड वेसल आ गया ना, तो इसी पूरे स्ट्रक्चर को हम लोग कहते हैं प्लेसेंटा। क्या कहते हैं इसे हम लोग, प्लेसेंटा। कब फॉर्म हो जा रहा है ये, नाइन्थ डे पे फॉर्म हो जा रहा है। ऑल दो ये अभी तक डेवलप नहीं है, ये पूरी तरह से प्लेसेंटा अभी तक डेवलप नहीं है। ये कब डेवलप होगा, अराउंड थ्री एंड हाफ या फिर टू एंड हाफ मंथ के बीच में कहीं डेवलप होता है ये, ठीक है। तो तब तक ये क्या करेगा, जनरली ये वाला स्ट्रक्चर तो बनाएगा नहीं, तो जितने भी ये जो ट्रोपोब्लास्ट वाले सेल्स थे वही एचसीजी रिलीज करेंगे और जिसके वजह से प्रोजेस्टेरोन सिक्रीट होता रहेगा और बेबी का फॉर्मेशन होता रहेगा, एंडोमेट्रियम की वॉल स्टेबल रहेगी। जब आगे चल के तीन महीने बाद अराउंड अराउंड अज्यूम कर लेते हैं थ्री मंथ, ठीक है, कोई एग्जैक्ट डेट नहीं होती, around two and half month भी हो सकता है, थ्री मंथ भी हो सकता है, किसी किसी में थ्री एंड हाफ मंथ भी हो जाता है। तो अराउंड थ्री मंथ के टाइम पे जब प्लेसेंटा फॉर्म होगा तो वो आगे चल के कुछ हार्मोन्स को क्या करने लगेगा, सिक्रीट करने लगेगा, ठीक है। कौन कौन से हार्मोन्स वो भी हम लोग देखेंगे, इतनी बातें समझ में आ रही है, ठीक है। आगे चल के यही स्ट्रक्चर, ठीक है, यही स्ट्रक्चर एक बेबी को फॉर्म करेंगे, ठीक है। तो आगे चल के हम लोग को पढ़ना है कि जर्म लेयर कैसे फॉर्म होती है, ठीक है। आगे चल के हम लोग को क्या पढ़ना है, जर्म लेयर कैसे फॉर्म होती है। उससे पहले प्लेसेंटा देख लो कि प्लेसेंटा होता क्या है। तो मैं कुछ चीजें आपके लिए लिख कर लाया हूं जिसको आप अपने बुक में भी लिख सकते हैं एज अ नोट्स, ठीक है। तो प्लेसेंटा होता क्या है, generally placenta is a temporary, ठीक है, it is a temporary gland. कौन सा ग्लैंड है वो, एंडोक्राइन ग्लैंड है, जो क्या सिक्रेट कर रहा है, हार्मोन सिक्रेट कर रहा है। तो placenta is a temporary endocrine gland. कब मिलता है ये बॉडी में, ठीक है, ये ओनली फीमेल के बॉडी में मिलता है। देखो ओनली वर्ड मैंने बड़ा बड़ा लिखा हुआ है क्योंकि ये सिर्फ किसके अंदर मिलेगा, फीमेल के बॉडी में मिलेगा। ये ऑर्गन कभी भी मेल के बॉडी में नहीं मिलेगा, तो मेल में कभी भी लिख के मत आ जाना तुम लोग पेपर में, ठीक है। तो ये सिर्फ और सिर्फ किसमें मिलेगा, फीमेल के बॉडी में मिलेगा, ठीक है। कब मिलेगा, ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी, ठीक है। जब एक फीमेल प्रेग्नेंट होती है तभी क्या होता है, तभी उसके अंदर क्या फॉर्म होता है, प्लेसेंटा फॉर्म होता है। और ये कुछ हार्मोन्स रिलीज करेगा, ठीक है, ये कुछ हार्मोन्स क्या करेगा, रिलीज करेगा। इतनी बातें समझ में आ रही है, ठीक है। कौन कौन से हार्मोन रिलीज करता है वो हम लोग को पता होना चाहिए। तो ये रिलीज करता है एचसीजी, ठीक है। मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था एचसीजी का फुल फॉर्म और उसका वर्क भी बताया था, क्या काम करता है वो आप देख लेना जाके लास्ट लेक्चर में, ठीक है। जनरली इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन, ठीक है। जो क्या करता है बता देता हूं आपको वापस, क्या करता है वो जाके जो कॉर्पस ल्यूटियम की लेयर थी ना, कॉर्पस ल्यूटियम, उसको जाके क्या करता है, बचा के रखता है ताकि वो प्रोजेस्ट्रॉन बना सके। कब तक बना सके, जब तक प्लासेंटा अच्छे से फॉर्म नहीं होता, ठीक है। तो ये एचसीजी का प्रोडक्शन करेगा, प्लासेंटा भी एचसीजी का प्रोडक्शन करेगा, साथ ही साथ ये एचपीएल का प्रोडक्शन करेगा। What is the meaning of HPL? It is a human placental lactogen, ठीक है, it is human placental lactogen. अगर एक फीमेल, ठीक है, एक फीमेल जब प्रेग्नेंट होती है तो उसका ब्रेस्ट, उसके अंदर ब्रेस्ट डेवलपमेंट भी देखने मिलता है। क्यों? क्योंकि जब आगे चल के वो बेबी बॉर्न होगा तो उसको न्यूट्रिशन भी तो चाहिए, ठीक है। तो वो न्यूट्रिशन भी कहां से मिलता है, फीमेल के ब्रेस्ट से मिलता है। इतनी बातें समझ में। तो ये एक हार्मोन सिक्रेट होता है प्लेसेंटा के द्वारा, जो क्या करता है, ये ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन है, ठीक है। एक ये हार्मोन है जो क्या करेगा, जो फीमेल के अंदर जो ब्रेस्ट है उसका डेवलपमेंट करेगा और उसके अंदर मिल्क का प्रोडक्शन शुरू करेगा, ठीक है। और ईस्ट्रोजन बनाता है, ठीक है, ईस्ट्रोजन बनाता है और बहुत ही ज्यादा मात्रा में, बहुत ही ज्यादा मात्रा में प्रोजेस्टेरॉन बनाता है, बहुत ही ज्यादा मात्रा में क्या बनाता है, प्रोजेस्टेरॉन। और एक और हार्मोन बनाता है जिसका नाम है रिलैक्सिन, ठीक है। तो ये सारी चीजें, ये सारी चीजें कौन करता है, प्लेसेंटा करता है। तो अगर आपके ऊपर प्लेसेंटा के लिए शॉर्ट नोट्स आ जाए लिखने के लिए तो ये सारी चीजें आप लिख सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा बड़े बड़े पॉइंट्स में लिख देना, मैंने आपको शॉर्टकट में बता दिया इतनी सारी चीजें, समझ में आया बात, ठीक है। तो अब हम लोग को जितना भी डेवलपमेंट था वो अपने समझा। अब अपने को पढ़ना है कि आगे चल के इसमें जर्म लेयर कैसे बनेगी। अब जर्म लेयर हम लोग ने पढ़ा है ऑलरेडी, क्या होता है जर्म लेयर, जिससे आगे चल के एक पूरा बेबी फॉर्म हो, ठीक है, जिससे आगे चल के क्या हो, एक पूरा बेबी फॉर्म हो। तो उस प्रोसेस को, ठीक है, जर्म लेयर फॉर्म होने की प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, गैस्ट्रुलेशन। क्या कहते हैं इसे, गैस्ट्रुलेशन, ठीक है। क्या है, it is a formation of forming formation of three germ layer, ठीक है, it is a process of formation of three germ layer. कब होती है gastrulation? Around third week of fertilization, ठीक है। तो नाइन्थ डे पे वो बना और उसके बाद धीरे धीरे उसके अंदर डेवलपमेंट हो रही है, धीरे धीरे क्या हो रही है उसके अंदर डेवलपमेंट हो रही है। तो अराउंड थर्ड वीक में क्या होने लगता है, गैस्ट्रुलेशन होने लगता है। ये सारी प्रोसेस कहाँ हो रही है पता है ना आप लोग को, भूल तो नहीं गए? सारी चीजें कहाँ हो रही है, यहाँ पे हो रही है ना, इसके अंदर हो रही है सारी चीजें। तो अभी अभी क्या फॉर्म हो गया है, जरा हम लोग बना लेते हैं वापस, तो मिटा देता हूं मैं। अब कुछ ऐसा फिंगर लाइक प्रोजेक्शन बन गया जिसे कोरियोनिक विलाय कहा जाता है, ठीक है। इसके अंदर यहाँ पे एक एपिब्लास्ट है जो एमनियन बना रहा है, यहाँ पे एक हाइपोब्लास्ट है जो क्या बना रहा है, योक सैक बना रहा है। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। अब इसके बाद क्या होगा, इसके बाद जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो आ जाओ क्या होगा इसके बाद जानते हैं। ग्लास्टुलेशन में होता क्या है, देखो थिन जर्म लेयर कैसे फॉर्म होती है। अगर हम लोग को तीन जर्म लेयर फॉर्म होना सीख लिए, ठीक है, इतना अगर हम लोग को आ गया तो हमारा मोस्ट जो इंपॉर्टेंट लेसन है, ठीक है, लेसन का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है वो अराउंड अराउंड कवर हो जाएगा। इतनी बातें समझ में, ठीक है। तो इसके अंदर जो एपीब्लास्ट की लेयर है, ऊपर वाली लेयर है, ठीक है, जो एपीब्लास्ट की लेयर है उसके अंदर एक गड्ढा फॉर्म होने लगता है, ठीक है, गड्ढा समझ लो, एक ऐसा फॉर्म होने लगता है, और नॉर्मल गड्ढा नहीं, एक लंबा सा गड्ढा। तो यहाँ पे देखो ऐसा कुछ लंबा सा क्या फॉर्म होने लगता है, गड्ढा फॉर्म होने लगता है, और इसके आगे यहाँ पे एक छोटा सा वेल टाइप गड्ढा फॉर्म हो जाता है। इतनी बात समझ में, ये जो लंबा सा पतला सा डंडी जैसा दिख रहा है आपको, ये इट इज, इसको हम लोग बोलते हैं प्रिमिटिव स्ट्रीक। तो हम लोग क्या कहते हैं, प्रिमिटिव स्ट्रीक, ठीक है। और ये जो बड़ा सा गड्ढा फॉर्म हुआ है इसे हम लोग कहते हैं प्रिमिटिव नोड। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। ये बना प्रिमिटिव स्ट्रीक, ये बना प्रिमिटिव नोड, ठीक है। और इसके नीचे यहाँ पे, इसके नीचे यहाँ पे प्रेजेंट है हाइपोब्लास्ट, इसके नीचे क्या प्रेजेंट है, यहाँ पे हाइपोब्लास्ट प्रेजेंट है, ठीक है। समझ में आ रही बात? तो होता क्या है जनरली यहाँ के जो सेल्स होते हैं ना, यहाँ पे जो छोटे छोटे सेल्स होते हैं वो क्या होने लगते हैं, इस गड्ढे में कूदने लगते हैं, ठीक है। ऐसे आते हैं और गड्ढे के अंदर कूद जाते हैं, और कूद कूद के जाते कहाँ पे, वो जाते हैं हाइपोब्लास्ट के ऊपर। किसके ऊपर जाते हैं वो, हाइपोब्लास्ट के ऊपर जाते हैं और हाइपोब्लास्ट को डिस्ट्रॉय करने लगते हैं। हाइपोब्लास्ट को क्या करने लगते हैं, डिस्ट्रॉय करने लगते हैं, इसके ऊपर कूदने लगते हैं। तो जब ये सेल्स यहाँ पे नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पे एक सेल की लेयर बन जाएगी, देख रहे हैं, एक ये नीचे एक सेल की लेयर बन जाएगी, ठीक है। ऊपर के जो सेल्स बचे हुए हैं वहां पे उनकी एक लेयर बन जाएगी, तो यहाँ पे दो लेयर फॉर्म हो गई। इन दोनों लेयर के बीच में एक और इरेगुलर सी लेयर फॉर्म हो जाती है इसके यहाँ पे बीच में, ठीक है। तो ये थोड़ा अच्छा नहीं दिख रहा है, थोड़ा अच्छे से बनाते हैं इसको, देखो बनाते हैं अभी।
यहाँ पे ऊपर एक लेयर फॉर्म हुई, ठीक है, जिसके अंदर क्या फॉर्म हुआ था, एक प्रिमिटिव स्ट्रीक और एक प्रिमिटिव नॉड फॉर्म हुआ। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। इसके नीचे, इसके नीचे क्या फॉर्म हुआ, कुछ सेल्स गए इसके अंदर से कूदने लग कूदने लगे, ठीक है, ऐसा होता है, ठीक है। ये सेल्स क्या होने लगते हैं, इसके अंदर जाने लगते हैं और वो कूद कूद के कहाँ गिरते हैं, इस हाइपोब्लास्ट पे गिरते हैं, जिसकी वजह से हाइपोब्लास्ट क्या हो जाता है, खराब हो जाता है, ठीक है, डीजनरेट हो जाता है और यहाँ पे एक नई लेयर फॉर्म हो जाती है, ठीक है। और इसके बीच में जो सेल्स बने हैं वो भी यहाँ पे एक लेयर फॉर्म कर देते हैं। These are the three germ layer, ठीक है, ये क्या है, तीन जर्म लेयर। और इसी प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, ग्रास्टुलाइजेशन, ठीक है। ऊपर वाली जो जर्म लेयर है उसे कहते हैं एक्टोडर्म, ऊपर वाली जो जर्म लेयर है इसे कहते हैं एक्टोडर्म, ठीक है। स्पेलिंग गलत हो गई क्या, ओके, एक्टोडर्म, ठीक है। मिडल वाली जो जर्म लेयर है इसे हम लोग कहेंगे मेसोडर्म, और इसके अंदर जो लास्ट वाली जर्म लेयर है इसे हम लोग क्या कहेंगे, एंडोडर्म। तो ये चार सॉरी तीन जर्म लेयर फॉर्म हो जाती है। कितनी जर्म लेयर फॉर्म हो गई, तीन जर्म लेयर फॉर्म हो गई। और इन्हीं जर्म लेयर से आगे चल के हमारे पूरे बॉडी के टिश्यूज फॉर्म होने वाले हैं, ठीक है। क्या फॉर्म होने वाले हैं, पूरे बॉडीज के टिश्यू। और आप लोग को तो पता ही है कि टिश्यू से ही आगे चल के ऑर्गन फॉर्म होता है, ऑर्गन से आगे चल के ऑर्गन सिस्टम फॉर्म होता है, और ऑर्गन सिस्टम से आगे चल के क्या फॉर्म होता है, एक पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म फॉर्म होता है। तो हम लोग को डेवलपमेंट में सिर्फ इतना ही पढ़ना है। हम लोग को कहां तक पढ़ना है, जब जर्म लेयर फॉर्म हो जाती है। तो हमारा ग्लास्टुलेशन भी यहाँ पे क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। इसके बाद जो जितने भी डेवलपमेंट है वो आपकी बुक में, उसको मैं एक टेबल लेके आया हूं, उस टेबल के थ्रू हम लोग वो सारी चीजें पढ़ेंगे, ठीक है, कि फर्स्ट मंथ में क्या फॉर्म हुआ, सेकंड मंथ में क्या फॉर्म हुआ, थर्ड मंथ में क्या फॉर्म हुआ, ठीक है। इतनी बातें हम लोग इस टेबल के थ्रू पढ़ने वाले हैं। समझ में आ गया बात, ठीक है। ये मैं पहले से लिख के लाया हूं, ओके, ताकि आप भी इसका नोट्स ले सके, इसका स्क्रीनशॉट ले लो और अपनी बुक में लिख लेना, ठीक है। क्या क्या चीजें फॉर्म होती है। ये नाइन मंथ, ठीक है, नाइन मंथ की एक प्रेगनेंसी होती है नॉर्मल, जिसमें से ये जो तीन मंथ होते हैं, ठीक है, first three month, second three month और लास्ट थ्री मंथ, ये जो तीन तीन मंथ का ग्रुप है ना, इसे ही ट्राइमिस्टर कहते हैं। What we call, we call it as a trimester, ठीक है। तो जो पहले तीन मंथ है it is a first trimester, ठीक है, जो आगे के तीन मंथ है it is a second trimester, और ये जो लास्ट के तीन मंथ है it is a third trimester. तो आपकी बुक में ये ट्राइमिस्टर के फॉर्म में दिया हुआ है, तो लिख दें यहाँ पे it is a first trimester, it is a second trimester और ये है थर्ड ट्राइमिस्टर, ठीक है। तो कौन कौन सी डेवलपमेंट हम लोग देखने वाले हैं वो हम लोग को पता होना चाहिए। तो अराउंड फर्स्ट मंथ में क्या फॉर्म होता है, फर्स्ट मंथ में एक बेबी का हार्ट फॉर्म हो जाता है। क्या फॉर्म हो जाता है, बेबी का हार्ट फॉर्म हो जाता है और वो बीट करना शुरू कर देता है, ठीक है। वो क्या हो जाता है, बीट करना शुरू कर देता है। अगर डॉक्टर अल्ट्रासोनिक साउंड से अगर उसको सुने ना तो बेबी का हार्ट फॉर्म होता हुआ दिखता है, ठीक है। It is a first sign of pregnancy, ठीक है, ये पहला साइन है प्रेगनेंसी का, ठीक है। इतनी बातें समझ में आ गई, ओके। फर्स्ट साइन समझ में आ गया आप लोग को। नेक्स्ट मंथ में क्या डेवलप होता है, लिम्स बनते हैं, ठीक है, हाथ पैर बनने लगते हैं, डिजिट्स बनने लगते हैं, उंगलियां बनने लगती है, और एक्सटर्नल जेनिटेलिया। एक्सटर्नल जेनिटेलिया मतलब हम लोग बाहर से कैसे दिखते हैं वो क्या होने लगता है, उसके अंदर फॉर्म होने लगता है। इतनी बातें समझ में आ गई, ठीक है। नेक्स्ट है ऑर्गन, ठीक है, ऑर्गन फॉर्म होता है, कौन से मंथ में फॉर्म होता है, थर्ड मंथ में, ठीक है, समझ में आया। सबसे पहला ऑर्गन कौन सा फॉर्म हुआ, हार्ट फॉर्म हुआ, ठीक है। तो बाहर का स्ट्रक्चर बनाना इजी है, ऐसे याद रख लो, बाहर का स्ट्रक्चर बनाना बहुत ही ज्यादा इजी है एज कंपेयर टू अंदर के ऑर्गन्स के ऑर्गन के कंपैरिजन में, ठीक है। तो अंदर के ऑर्गन बाद में बनते हैं और पहले क्या बनते हैं, बाहर का स्ट्रक्चर बनता है। तो सबसे पहले उसके बाद लिम्स के बाद क्या बनेंगे, एक्सटर्नल जेनिटेलिया के बाद क्या बनेंगे, ऑर्गन्स बनेंगे, और फिर ऑर्गन सिस्टम बनेगा, ठीक है। हमारा ऑर्गन सिस्टम बनेगा ना, ऑर्गन सिस्टम पता है ना, डाइजेस्टिव सिस्टम, उसके अंदर बहुत सारे ऑर्गन्स आते हैं, एक्सक्रीटरी सिस्टम, ठीक है, सर्कुलेटरी सिस्टम, ऐसे बहुत सारे सिस्टम्स हैं। तो वो सारे सिस्टम भी कब फॉर्म होंगे, अराउंड अराउंड थर्ड मंथ में फॉर्म होंगे, ठीक है। फोर्थ मंथ में कुछ नहीं होता, सिर्फ डेवलपमेंट होती रहती है, जितनी भी चीजें फॉर्म हो रही है वो धीरे धीरे डेवलप हो रही है, स्टेबल हो रही है। फिफ्थ मंथ में क्या होता है, हेड के ऊपर हेयर आने लगते हैं, ठीक है, उसका जो सर होता है बेबी का, उसके ऊपर क्या आने लगते हैं, हेयर ग्रो होने लगते हैं। तो ये समझ में आया, ठीक है। और फिर उसी मंथ में फर्स्ट मूवमेंट देखने मिलती है हम लोग को एक बेबी के अंदर, तो समझ में आ रही। तो फर्स्ट मूवमेंट भी हम लोग को उसी अराउंड फिफ्थ मंथ में देखने मिलती है बेबी में, ठीक है। सिक्स्थ मंथ में क्या होता है, बॉडी के ऊपर हेयर आने लगते हैं, ठीक है। हम लोग ने देखा है ना हमारे बॉडी के ऊपर छोटे छोटे हेयर्स होते हैं, छोटे छोटे, ठीक है। तो वो माइन्यूट माइन्यूट हेयर्स भी बेबी के ऊपर आने लगते हैं। कब आने लगते हैं, अराउंड अराउंड नाइन मंथ के टाइम पे, ठीक है। आई लेस आई लैशेस सेपरेट हो जाती है, आईलिड्स सेपरेट हो जाते हैं। ये जो आईलिड्स होती है ना, ऊपर वाली आईलिड और नीचे वाली आईलिड, ये भी क्या हो जाती है उस टाइम पे सेपरेट हो जाते हैं और आई लैशेस फॉर्म हो जाते हैं। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। सेवेंथ मंथ में कुछ नहीं दिया है, एट्थ मंथ में कुछ नहीं दिया है। यहाँ पे जनरली क्या होती है, डेवलपमेंट होती रहती है बेबी की, जितने भी चीजें फॉर्म हुए वो अच्छे से डेवलप होती रहती है। और नाइन्थ मंथ के बाद क्या हो जाता है, पास्चुराइजेशन, ठीक है। क्या हो जाता है, पास्चुराइजेशन। पास्चुराइजेशन का मतलब नॉर्मल सा मतलब होता है डिलीवरी। इतने बात इतनी बातें समझ में आ गई, ठीक है। तो डेवलपमेंट पूरा का पूरा कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट जो छोटा सा चीज हम लोग को पढ़ना है जिसका नाम है पास्चुराइजेशन, ठीक है। अगर हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाता है तो ऑलमोस्ट ये लेसन पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। और एक सिर्फ एक छोटा सा टॉपिक बचेगा, रिप्रोडक्टिव हेल्थ, ठीक है। आपके बुक में दिया हुआ है रिप्रोडक्टिव हेल्थ, तो वो भी हम लोग नेक्स्ट लेक्चर एक वीडियो बना के मैं उसे खत्म खत्म कर दूंगा, ठीक है। ये पढ़ लेते क्या होता है पास्चुराइजेशन, ठीक है। क्या क्या होता है पास्चुराइजेशन? पास्चुराइजेशन का नॉर्मल सा मतलब होता है, इसे हम लोग चाइल्ड बर्थ भी कहते हैं, ठीक है। इसे हम लोग चाइल्ड बर्थ भी कहते हैं, इसे ही हम लोग लेबर भी कहते हैं, ठीक है। और नॉर्मल से मतलब में इसे डिलीवरी भी कहते हैं, ठीक है। तो अपने पेपर में तुम डिलीवरी मत लिख के आना, ये अच्छे वर्ड्स है, ठीक है। पास्चुराइजेशन लिख दो, चाइल्ड बर्थ लिख दो या फिर लेबर लिख दो, ये सारी चीजें होती है, ठीक है। और ड्यूरिंग इस टाइम पे फीमेल को बहुत ही ज्यादा पेन भी महसूस होता है, ठीक है, बहुत ज्यादा पेन होता है उनको फीमेल्स को, ठीक है, डिलीवरी के टाइम पे। समझ में आपने मूवीज में देखा हो ना, बहुत सारी मूवीज में, ठीक है। अब देखो क्या होने वाला है।
इसको मिटा दूं क्योंकि यहाँ पे कुछ मुझे स्ट्रक्चर फॉर्म करना है। तो होगा क्या, ये एक छोटा, ये एक एम्ब्रियो है, ठीक है, एम्ब्रियो बोल रहा हूँ, मतलब कहाँ पे एम्ब्रियो फॉर्म होगा, यूट्रस में फॉर्म होगा। तो ये एक यूट्रस है, यूट्रस के अंदर क्या फॉर्म हो रहा है, एम्ब्रियो फॉर्म हो रहा है। ये है सर्वाइकल कैनाल और ये है वजाइना, ठीक है। अब इस वजाइना के अंदर, सॉरी इस यूट्रस के अंदर यहाँ पे एक बेबी पड़ा हुआ है जो कि डेवलप हो चुका है पूरी तरह से, ठीक है। ऐसा कुछ बेबी पड़ा हुआ है जिसके ये हाथ है छोटे छोटे, तो यहाँ पे ये एक पैर है, ठीक है। ये मैं बेबी बनाना चाहता हूँ, पता नहीं क्या हो गया, बट क्या लग रहा है, बट छोड़ो कोई दिक्कत की बात नहीं। ये एक बेबी है जो कि इन्वर्टेड है क्योंकि हम लोग ऐसे ही पैदा होते हैं, ये हमारा सर होता है ना, ये सर्विक्स के पास होता है, इतनी बातें क्लियर है। यहाँ पे कुछ वॉल्स प्रेजेंट होती है, ठीक है, बहुत बार बताया मैंने आपको, मायोमीट्रियम प्रेजेंट होती है। यहाँ पे क्या प्रेजेंट होती है, यहाँ पे मायोमीट्रियम की वॉल प्रेजेंट होती है और मायोमीट्रियम के बाहर क्या प्रेजेंट होता है, एंडोमेट्रियम। मायोमीट्रियम क्या है, मायोमीट्रियम है स्मूथ मसल, ठीक है। मायोमीट्रियम क्या है, myometrium is a smooth muscle, ठीक है। तो जब एक बेबी डिलीवरी का टाइम होता है तो उसके अंदर ये डिलीवरी कैसे शुरू होती है वो हम लोग को पता होना जरूरी है, ठीक है। इस टाइम पे जब एक बेबी डेवलप हो रहा था तो पूरी फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बहुत ज्यादा था, ठीक है। प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बहुत ही ज्यादा था क्योंकि प्लेसेंटा प्रोजेस्ट्रॉन बहुत ही ज्यादा सिक्रीट कर रहा था और प्रोजेस्ट्रॉन ये क्या कर रहा था, उसको होल्ड करके रखा था बेबी को एक जगह पे, ठीक है। अगर हम लोग को बेबी का डिलीवरी करवाना है, पास्चराइजेशन करवाना है, तो क्या करना पड़ेगा, पहले प्रोजेस्टेरॉन का जो इफेक्ट है उसे क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। और प्रोजेस्टेरॉन का इफेक्ट कौन करता, कम करता है, एस्ट्रोजन, ठीक है। प्रोजेस्टेरॉन का इफेक्ट कौन कौन कम करता है, ईस्ट्रोजन कम करता है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या सिक्रेट करवाना पड़ेगा, ईस्ट्रोजन। अब ईस्ट्रोजन कैसे सिक्रेट होगा, तो देखो ये जो बेबी है, ठीक है, अब इसी को मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। इसको बाहर आना है तो सिग्नल कौन देगा, ये बेबी ही सिग्नल देगा, इतना बात आपको याद रखना है। तो जो पास्चुराइजेशन है वो इनिशिएट कौन करवाता है, शुरू कौन करवाता है, तो जो फीटस है, ठीक है, जो मम्मी के अंदर जो फीटस प्रेजेंट है वो फीटस ही क्या करता है, पास्चुराइजेशन को इनिशिएट करवाता है। कैसे इनिशिएट करवाता है, ये जो बेबी है ना, इसका जो एड्रीनल ग्लैंड है, कौन सा ग्लैंड है, एड्रीनल ग्लैंड। अगर आपने एंडोक्राइन सिस्टम पढ़ा है तो आपको पता होगा एड्रीनल ग्लैंड क्या होता है, अगर आपने नहीं पढ़ा तो मैं बताता हूं। हमारे बॉडी में किडनी प्रेजेंट होती है, पता है ये सबको, हमारे बॉडी में किडनी प्रेजेंट होती है ना। इसी किडनी के ऊपर यहाँ पे एक ऐसा ग्लैंड प्रेजेंट होता है जिसे एड्रीनल ग्लैंड बोलते हैं। क्या कहते हैं जिसे, एड्रीनल ग्लैंड। इस ग्लैंड के अंदर जो मिडल वाला पोर्शन होता है, मिडल वाला, ठीक है, इसे मेड्यूला कहते हैं। मिडल वाला पोर्शन को हम लोग क्या कहते हैं, मेड्यूला, और साइड साइड वाले पोर्शन को हम लोग क्या कहते हैं, कॉर्टेक्स, ठीक है। ओवरी में भी हम लोग ने सेम चीज देखा था, ओवरी के अंदर जो मिडल वाला पोर्शन था उसे मेड्यूला कहा था और बाजू वाले वाले को क्या कहते थे, कॉर्टेक्स, ठीक है। तो ये जो एड्रीनल ग्लैंड है ये एंड्रोजन सिक्रेट करता है। क्या सिक्रेट करता है, एड्रीनल ग्लैंड का जनरली ये वाला कॉर्टेक्स वाला पार्ट, कौन सा पार्ट? कॉर्टेक्स वाला पार्ट क्या सिक्रेट करने लग जाता है उस टाइम पे? एंड्रोजन सिक्रेट करने लग जाता है। अब जैसे ही एंड्रोजन सिक्रेट होता है, ठीक है, जैसे एंड्रोजन क्या होता है, बॉडी से बाहर, बॉडी से तो नहीं, इस बेबी से बाहर आता है, तो प्लेसेंटा क्या करता है पता है आपको? प्लेसेंटा क्या करेगा, उस एंड्रोजन को पकड़ के, ठीक है, उस एंड्रोजन को पकड़ के उसको ईस्ट्रोजन में सिक्रेट कन्वर्ट करवा देगा। इसमें कन्वर्ट करवा देगा? ईस्ट्रोजन में कन्वर्ट करवा देगा। अब जैसे ही ये ईस्ट्रोजन में कन्वर्ट करता है, देखो दो फंक्शन होता है एंड्रोजन के, एक तो वो ईस्ट्रोजन में कन्वर्ट होता है और क्या करेगा, प्रोजेस्टेरॉन का जो ये था ना, प्रोजेस्टेरॉन का जो जितना भी फंक्शन था वो क्या कर देगा, बंद करवा देगा। साथ ही साथ यही एंड्रोजन जाएगा इस एंडोमीट्रियम, सॉरी, इस मायोमीट्रियम की वॉल पे, कहां जाएगा, इस मायोमीट्रियम की वॉल पे, और यहां पे कुछ रिसेप्टर्स बढ़ा देगा, एक हार्मोन के रिसेप्टर्स बढ़ा देगा। कौन सा हार्मोन है वो? वो है ऑक्सीटॉक्सिन। कौन सा हार्मोन है वो? ऑक्सीटॉक्सिन। नाम सुना है आप लोग ने, बहुत बार सुना होगा। तो यहाँ पे कुछ रिसेप्टर्स इंक्रीज हो जाते हैं, ठीक है। अब देखो किसी भी हार्मोन का इफेक्ट कब होता है, जब उसके रिसेप्टर, देखो हार्मोन्स तो सिक्रेट हो रहा है, साथ ही साथ अगर उसके रिसेप्टर बहुत ज्यादा है, अगर हार्मोन को पकड़ने वाले लोग बहुत ज्यादा है, तो उसका इफेक्ट भी क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। तो ये जो एंड्रोजन है इसके दो फंक्शन हम लोग ने सीखे, कौन कौन से फंक्शन? एक तो ये क्या करेगा, जितने भी मायोमीट्रियम की वॉल है उस पर जाके क्या करेगा, ऑक्सीटॉक्सिन, कौन से ऑक्सीटॉक्सिन के क्या कर, कर देगा, रिसेप्टर्स इंक्रीज कर देगा। साथ ही साथ, ठीक है, इसी के साथ ही साथ क्या करेगा, ये प्लेसेंटा उसको कन्वर्ट कर देगा ईस्ट्रोजन में, और ईस्ट्रोजन क्या करेगा, प्रोजेस्टेरॉन का, ठीक है, किसका, प्रोजेस्टेरॉन का जो इफेक्ट है, ठीक है, जिसको होल्ड करके रखा था ना यूट्रस को, वो भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इतनी बातें समझ में आ रही है, ठीक है। जैसे ये चीजें कम होती है वैसे ही क्या होगा, अब ये स्टेबल नहीं रह पाएगा, ठीक है, जो बेबी है वो क्या होगा, स्टेबल नहीं रह पाएगा, और वो क्या हो जाएगा, थोड़ा सा नीचे की तरफ आने लगेगा। जैसे ही वो नीचे की तरफ आएगा, अब मम्मी के ब्रेन से, ठीक है, जो फीमेल थी उसका जो उसका जो ब्रेन था, उसके ब्रेन में पिट्यूटरी ग्लैंड पढ़ा है हम लोग ने, ठीक है, उसके उसके ब्रेन में क्या है, पिट्यूटरी ग्लैंड है। तो पिट्यूटरी का जो पीछे वाला पोर्शन होता है उसे पोस्टीरियर पिट्यूटरी बोलते हैं बच्चों, ठीक है। हम लोग मैं पढ़ाऊंगा जब एंडोक्राइन सिस्टम पढ़ेंगे ना तो मैं आपको बताऊंगा। तो जो अभी इतना ध्यान रख लो कि जो पोस्टीरियर पिट्यूटरी है, मतलब जो पीछे वाला पिट्यूटरी है, वहां से क्या रिलीज होता है, थोड़ा थोड़ा ऑक्सीटॉक्सिन रिलीज होने लगता है। हमारे बॉडी में हमेशा ऑक्सीटॉक्सिन रिलीज होता ही रहता है, लेकिन कम अमाउंट में रिलीज होता रहता है। लेकिन जब इसके रिसेप्टर्स बढ़ जाते हैं, किसके, ऑक्सीटॉक्सिन के रिसेप्टर्स बढ़ जाते हैं, तो वो क्या होने लगता है, इस रिसेप्टर जहां पे मायोमेट्रियम है ना उसके ऊपर एक्ट होने लगता है। और ऑक्सीटॉक्सिन का फंक्शन क्या है, याद करो, ऑक्सीटॉक्सिन का काम है कि वो स्मूथ मसल को कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है। हमेशा याद रखना कि ऑक्सीटॉक्सिन इट कॉन्ट्रैक्ट, इसको कॉन्ट्रैक्ट करेगा स्मूथ मसल को, इसको कॉन्ट्रैक्ट करेगा, स्मूथ मसल को कॉन्ट्रैक्ट करेगा। तो जैसे ये स्मूथ मसल को कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है, जैसे ये स्मूथ मसल क्या करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ये बेबी क्या होगा, नीचे के साइड पुल होगा, ठीक है, ये बेबी क्या होगा, नीचे के साइड जाएगा। जैसे ये थोड़ा नीचे जाएगा, ये इसका सर किसके ऊपर आके लग जाता है, इस सर्विक्स के ऊपर आके लग जाता है। अब सर्विक्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं स्ट्रेच रिसेप्टर्स। क्या प्रेजेंट होते हैं सर्विक्स के अंदर? स्ट्रेच रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं। मतलब यहाँ पे कुछ रिसेप्टर्स प्रेजेंट होंगे जो स्ट्रेच को सेंस करते हैं, और जैसे ये स्ट्रेच को सेंस करेंगे ये सिग्नल भेज देंगे किसको, ब्रेन को, ठीक है। ब्रेन क्या कर रहा है अभी, ऑक्सीटोसिन रिलीज कर रहा है, और वो किसको इन्फ्लुएंस कर रहा है, ये मायोमेट्रियम की वॉल को। और ऑक्सीटोसिन का फंक्शन क्या है, इट कॉन्ट्रैक्ट स्मूथ मसल। तो ये जो मायोमेट्रियम की वॉल एक स्मूथ मसल है, तो उसको कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। जितना कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है वो क्या हो रहा है, नीचे आ रहा है, ठीक है। अब ये जैसे ही नीचे आया, ठीक है, जैसे ही नीचे आया, इसका सर किसके ऊपर पड़ेगा, सर्विक्स के ऊपर पड़ेगा। जैसे ही सर इसका सर्विक्स के ऊपर पड़ा, ठीक है, ये जो स्ट्रेच रिसेप्टर्स है वो क्या हो जाएंगे, एक्टिव हो जाएंगे, ठीक है। ये स्ट्रेच रिसेप्टर्स क्या हो जाएंगे, एक्टिव हो जाएंगे, और वो सिग्नल भेजने लगेंगे किसको, ब्रेन को सिग्नल भेजने लगेंगे। और किसका सिग्नल भेजेंगे, जितना ज्यादा सिग्नल जाएगा उतना ज्यादा ही ऑक्सीटोसिन और रिलीज होने लगेगा बच्चों, ठीक है। ये सिग्नल भेज रहा है किसको, ब्रेन को सिग्नल भेज रहा है, और ब्रेन जितना सिग्नल उसको मिल रहा है ना स्ट्रेच रिसेप्टर का, उतना ही क्या रिलीज हो रहा है, ऑक्सीटोसिन और रिलीज होने लग रहा है। जितना ऑक्सीटोसिन ज्यादा रिलीज हो रहा है तो इसके अंदर ज्यादा कॉन्ट्रेक्शन देखने मिल रहा है। जब ये ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो बेबी और नीचे आएगा, ठीक है। और जो यूट्रस है, सॉरी हाँ, ये, ये जो सर्विक्स है वो और स्ट्रेच होगा, जितना और स्ट्रेच होगा उतने ही स्ट्रेच रिसेप्टर्स और ज्यादा एक्टिव हो जाएंगे, ठीक है। और वो वापस किसको सिग्नल भेजने लगेंगे, ब्रेन को। इस चीज को क्या कहते हैं, मैंने आपको बताया है, इस चीज को हम लोग कहते हैं पॉजिटिव फीडबैक। क्या कहते हैं इसे, पॉजिटिव फीडबैक, ठीक है। मतलब जो चीज रिलीज हो रही है वो क्या कर रहा है, खुद का ही प्रोडक्शन इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। जितना वो प्रोड्यूस हो रहा है वो क्या कर रहा है, खुद का ही प्रोडक्शन क्या करवा रहा है, इंक्रीज करवा रहा है। इस चीज को हम लोग क्या कहते हैं, पॉजिटिव फीडबैक। इतना समझ में आया? ये कब तक चलता रहेगा प्रोसेस, जब तक बेबी पूरा यहां से बाहर ना आ जाए, ठीक है। तो ये वाली देखो सर्वाइकल कैनाल, ये सर्वाइकल कैनाल, ठीक है, ये इतना स्ट्रेच होगा, जितना ज्यादा स्ट्रेच होगा उतना ही ज्यादा स्ट्रेच रिसेप्टर्स एक्टिव हो जाएंगे, जितना ज्यादा स्ट्रेच रिसेप्टर्स एक्टिव होंगे उतना ही ज्यादा वो सिग्नल किसको भेजेंगे, पिट्यूटरी ग्लैंड को या फिर ब्रेन को भेजेंगे, और उतना ही क्या रिलीज होगा, ऑक्सीटोसिन रिलीज होगा। जितना ज्यादा ऑक्सीटोसिन रिलीज होगा उतना ही ज्यादा और भी ज्यादा कॉन्ट्रैक्शन देखने मिलेगा, और जितना ज्यादा कॉन्ट्रैक्शन होगा वो उतना ज्यादा बेबी नीचे आता जाएगा, ठीक है। प्रेगनेंसी के टाइम पे, इस टाइम पे फीमेल को बहुत ज्यादा पेन महसूस होता है, ठीक है, बहुत ज्यादा पेन महसूस होता है। और जो सर्विक्स है, ठीक है, ये नॉर्मली इतनी पतली सी होती है, लेकिन जब लेबर के टाइम पे ये 10 टू 12 सेंटीमीटर तक डायलेट हो जाती है, ठीक है, इतनी ज्यादा क्या हो जाती है, फैल जाती है। इतनी बातें क्लियर है? तो ये एक सर्वे, ये है सर्वाइकल कैनाल, सर्वाइकल कैनाल, ठीक है। तो बेबी एक तो सर्वाइकल कैनाल से पास होगा, ठीक है, सर्वाइकल कैनाल के बाद वो किससे पास होगा, वजाइना से पास होगा, ठीक है, किससे पास होगा, वजाइना से पास होगा, ठीक है। इसीलिए इन दोनों कैनाल को मिला के, कौन कौन से कैनाल, सर्वाइकल कैनाल और वजाइनल कैनाल को मिला के ही क्या कहा जाता है, बर्थ कैनाल कहा जाता है, ठीक है। तो ये कॉन्ट्रैक्शन तब तक चलता रहेगा जब तक बेबी पूरी तरह से पुल आउट ना हो जाए, ठीक है, तब पूरी तरह से क्या बाहर ना आ जाए, ठीक है। ऐसे करके हमारा पास्चुराइजेशन खत्म हो जाता है, ठीक है। जब बेबी पूरा बाहर हो जाता है तो पास्चुराइजेशन क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। इतनी बात समझ में, ठीक है। यहाँ पे बेबी की क्या हो गई, डिलीवरी हो गई, तो समझ में आया बात, ठीक है। तो जो स्टोरी हमने कब से शुरू की थी, फर्स्ट लेक्चर से शुरू की थी, ठीक है, उस बेबी को फॉर्म करना, उसके पहले हम लोग ने मेल का क्या स्ट्रक्चर पढ़ा, फीमेल का स्ट्रक्चर पढ़ा, फिर गैमीट बनाना सीखा, फिर गैमीट को फ्यूज किया, फर्टिलाइजेशन पढ़ा, इंप्लांटेशन पढ़ा, उसके बाद आज गेस्टेशन पढ़ा, पास्चुराइजेशन पढ़ा। तो ये कहानी यहाँ पे खत्म होती है, यहाँ के पूरी प्रेगनेंसी। इतनी बातें समझ में, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको पढ़ाऊंगा रिप्रोडक्टिव हेल्थ के बारे में, रिप्रोडक्टिव हेल्थ क्या होता है, ठीक है, पॉपुलेशन बहुत ही ज्यादा बढ़ रही है, उसको कंट्रोल कैसे करना है, वो सारी चीजें हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है तो थैंक यू सो मच। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक करना वीडियो को, ठीक है। अगर आप नए हो चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि हमको वन मिलियन बहुत जल्दी पहुंचना है, ठीक है, बहुत ही पास में हम लोग वन मिलियन के, तो आप जल्दी से वन मिलियन करवा देना। अगर आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन चाहिए, ठीक है, तो क्या करना है आपको, बेल आइकन को ऑल पे सेट करना है फटाक से, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।